स्वागत है आपका Share Bazaar Live में। दीपांशु भंडारी थोड़ी देर में अनिल जी भी हमारे साथ जुड़ेंगे और जानेंगे कि किस तरह से बाजार का एक्शन बनते हुए दिख रहा है। पर उससे पहले आज के जो बड़े ट्रिगर्स हैं उस पर नजर डाल लेते हैं। सबसे बड़ी बात, दो दिनों की तेजी के बाद हल्का सा ब्रेक कल ग्लोबल बाजारों की तेजी में लगा है। ज्यादा भारी गिरावट नहीं हुई, लगभग आधा परसेंट ही फिसले हैं अमेरिकी बाजार। 170 अंक फिसला है डाउ 900 अंकों की दो दिनों की तेजी के बाद। एफआईएस यहां पर खरीदारी जारी है। कल कैश बाजार में 4,900 करोड़ से ज्यादा की करी है एफआईएस ने खरीदारी। इस महीने अगर आप अब तक देखें तो 38,000 करोड़ से ज्यादा की खरीदारी एफआईएस कर चुके हैं, तो वहां का मोमेंटम अभी भी बरकरार है। लक्ष्मी विलास बैंक इस पर रहेगा फोकस, क्योंकि इस पर अब लग गया है आरबीआई का मॉरेटोरियम और साथ ही इसका अब होगा डीबीएस बैंक के साथ मर्जर, तो वहां पर हमें नजर रखनी पड़ेगी। और साथ ही बैंक्स, पूरा फाइनेंशियल स्पेस और मार्केट्स के लिए एक अहम दिन आज फिर से, क्योंकि लोन मॉरेटोरियम मामले पर सुप्रीम कोर्ट में होने वाली है अगली सुनवाई, तो यहां पर भी हमें नजर रखनी पड़ेगी। एक बार देख लेते हैं कि आज सुबह ग्लोबल बाजारों से क्या क्यूज आ रहे हैं। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि दो दिनों की जबरदस्त तेजी के बाद थोड़ा सा ब्रेक कल ग्लोबल गति पर लगते हुए दिखाई, कोई ज्यादा भारी बिकवाली नहीं आई। अमेरिकी बाजार लगभग आधा परसेंट तक गिरे हैं, कोई नया ट्रिगर नहीं आ रहा है। अगर आप वहां पर देखें तो कुछ डेटा है जो निराशाजनक रहा, स्पेशली जो अक्टूबर के रिटेल बिक्री का ट्रेंड था वो अनुमान से थोड़ा कमजोर आया। साथ ही कुछ दिग्गज रिटेल कंपनीज के नतीजे आए थे, वो वैसे तो अनुमान से बेहतर रहे, पर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग वहां पर आती हुई दिखी, तो इससे थोड़ा बाजार पर प्रेशर आते हुए दिखा। पर अगर हम देखें तो जो स्मॉल कैप और एक सेक्टर रोटेशन जो अमेरिकी बाजारों में चल रहा है वो अभी तक कायम है, क्योंकि वहां के स्मॉल कैप इंडेक्स में कल फिर से नया रिकॉर्ड बनते हुए दिखा है और 0.4% की तेजी भी रही। तो वैसे बाजार का एक्शन बरकरार है, थोड़ा लार्ज कैप्स में मुनाफा वसूली हुई, पर स्मॉल कैप ब्रॉडर मार्केट की जो रैली चल रही है अमेरिकी बाजारों में वो फिलहाल बरकरार है। नए प्रेसिडेंट बनने वाले हैं जो बाइडेन और उन्होंने नए स्टिमुलस की अपील करी है। वो कह रहे हैं कि जल्द से जल्द नए स्टिमुलस को लाना चाहिए। अब देखना पड़ेगा कि कितना सपोर्ट उसके लिए आते हुए दिखता है। इसके अलावा अगर आप देखें तो बाकी ग्लोबल क्यूज भी ठीक ठाक हैं, थोड़ी सुस्त हैं। आज सुबह अगर आप एशिया के बाजार देखें तो मिलीजुली चाल चल रही है। जापान में हल्की सी गिरावट जरूर है, पर चाइना और हांगकांग एकदम सपाट ट्रेड कर रहे हैं। एसजीएक्स निफ्टी बिल्कुल सपाट ट्रेड करते हुए दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं एक बड़ी तेजी के बाद थोड़ी कंसोलिडेशन के संकेत आ रहे हैं बाजार में। देखना पड़ेगा कि आज का जो डिप है या आज की जो सुस्ती है वो क्या फ्रेश बाइंग का मौका देता है कि नहीं। भारतीय बाजारों की भी बात करें तो हमारी चाल भी जबरदस्त रही है। तेरह हजार के स्तर पर हमारी नजर इस समय है, पर देखना पड़ेगा कि तेरह हजार पहले आता है या फिर थोड़ा डिप उससे पहले आते हुए दिखेगा। बैंक निफ्टी यहां पर जबरदस्त एक्शन हमने देखा है पिछले कुछ दिनों से और उनतीस हजार का स्तर बाजार ने आराम से छुआ और उनतीस हजार दो सौ के करीब क्लोजिंग भी हुई। कल अनिल जी ने भी आपको जो जो स्ट्रैटेजी दी बैंक निफ्टी को देकर लगभग सारे टारगेट्स वहां पर आते हुए दिखे हैं, तो वहां का जो मोमेंटम है वो बरकरार है। पर क्या इस मोमेंटम पर लक्ष्मी विलास बैंक की जो खबर आई है उसका इंपैक्ट पड़ेगा या नहीं, ये देखना जरूरी रहेगा, क्योंकि ऑफ कोर्स जो अब शेयर होल्डिंग वैल्यू है लक्ष्मी विलास बैंक की वो तो जीरो हो ही जाएगी, इसका मर्जर होगा, जितने भी डिपॉजिटर्स हैं आपका पैसा सेफ है तो वहां पर कोई चिंता की जरूरत नहीं है। एक महीने का मॉरेटोरियम है, तब तक भी आप पच्चीस हजार रुपये तो निकाल ही सकते हैं और बाकी डिपॉजिट्स उसके बाद आप निकाल पाएंगे। पर नजर रखनी पड़ेगी कि क्या इसका बैंकिंग सिस्टम पर कुछ ज्यादा बड़ा इंपैक्ट होता है कि नहीं। वैसे तो ज्यादा बड़ा बैंक नहीं था, पर देखना पड़ेगा क्योंकि बॉन्ड होल्डर्स का भी जो इंटरेस्ट है वो फिलहाल के लिए सेफ गार्डेड ही रहेगा। दूसरी खबर लोन मॉरेटोरियम। अब यहां पर नजर डालनी पड़ेगी कि आज क्या सुप्रीम कोर्ट अपना फाइनल डिसीजन देता है, क्योंकि लंबे समय से ये प्रोसेस चल रहा है, सरकार की तरफ से मेजर्स भी आ गए, up to a certain limit सरकार ने कहा है कि इंटरेस्ट हम देंगे, तो वहां पर भी एक सिक्योरिटी आ गई है। तो क्या फाइनली इसका एक रेजोल्यूशन आज आते हुए दिखेगा नहीं या नहीं, ये एक बड़ी बात होने वाली है आज के एक्शन के लिए। तो ओवरऑल इंटरेस्टिंग डे होगा एक्शन के लिए। शायद अगर आप थोड़ी सुस्ती देख रहे हैं तो वो बात अलग है, पर खबरें बहुत सारी हैं, एक्शन बहुत ज़्यादा है और इसलिए आप देखेंगे कि मार्केट्स की जो चाल है वो बरकरार रहेगी। काफ़ी सारे सेक्टर्स में हमें अपॉर्चुनिटी आती हुई दिख रही है। तो नज़र रखते हैं कि आज किस तरह का मूवमेंट बाजार के एक्शन में आएगा। अनिल जी से भी अब थोड़ी देर में चर्चा करने वाले हैं, जानेंगे कि उनकी आज के लिए क्या स्ट्रैटेजी बन रही है और वो किस तरह का डायरेक्शन मूव मार्केट में आते हुए देख रहे हैं, क्योंकि अभी तक तो रिकॉर्ड रन रहा, कल भी हमने देखा बारह हज़ार नौ सौ के ऊपर निफ्टी ने नया रिकॉर्ड बनाया है, पर अब यहाँ से क्या चाल रहेगी, पहले थोड़ा कंसोलिडेशन आता है या पहले तेरह हज़ार उसके ऊपर हम जाते हैं, और जो एफ I S की ज़बरदस्त बाइंग है क्या वो सस्टेन कर पाती है नहीं, ये एक बड़ा सवाल बनते हुए दिखेगा। एफ I S की तरफ से अगर आप देखें तो इस महीने थर्टी एट थाउजेंड करोड़ रुपीस की खरीदारी हुई है, बहुत ही बड़ा फिगर है। हम देख रहे हैं कि मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन के बाद ये फिगर सामने आते हुए दिखा है, तो आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त स्ट्रेंथ है इस समय बाजार के एक्शन की। एक्शन आप देखें तो डी I S की तरफ से भी हो रहा है। जिस तरह से एफ I S खरीदारी कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके डी I S थोड़ी मुनाफा वसूली कर रहे हैं ऊपरी स्तरों पर। तो जहां एफ I S ने थर्टी एट थाउजेंड करोड़ की खरीदारी करी है, वहीं डी I S ने ट्वेंटी फोर थाउजेंड करोड़ की प्रॉफिट बुकिंग भी करी है, यानी कि बिकवाली भी करी है। तो ऊपरी स्तरों पर डी I S थोड़ा रोटेशन कर रहे हैं, एफ I S अच्छी खरीदारी कर रहे हैं और पूरे के पूरे मार्केट में आप ज़बरदस्त एक्शन देख रहे हैं। साथ ही ब्रॉडर मार्केट्स, भारतीय बाजार के जो ब्रॉडर मार्केट्स हैं वहां पर भी आपको नजर रखनी चाहिए, क्योंकि एक एक करके ज़बरदस्त एक्शन बन रहा है, बन रहा है। मेटल स्टॉक्स में हमने कल देखा ज़बरदस्त तेजी आई, फ्रंटलाइन मेटल स्टॉक्स तो सबसे आगे ही रहे और टाटा स्टील में भी हमने अच्छी खरीदारी आती हुई देखी है। पर उसके अलावा अगर आप देखें तो सीमेंट सेक्टर, ये भी एक बहुत ही मजबूत फैक्टर रहा है मार्केट का और लगातार यहाँ पर भी मूवमेंट आया है और आप देख रहे हैं कि बाकी सेक्टर्स पर भी बढ़िया मूव है। तो चलिए एक्शन को आगे बढ़ाते हैं। अनिल जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अनिल जी, कल तो थोड़ा इश्यूज की वजह से आपसे जुड़ नहीं पाए, बट फोन में आपने जबरदस्त हमें स्ट्रैटेजीज दी। आज भी मार्केट एक्शन का इंतजार रहेगा, थोड़े सुस्त संकेत आ रहे हैं सर, पर मार्केट एक्शन की मैं बात करूं उससे पहले जो आज की बड़ी खबर है वहीं से शुरुआत करते हैं सर। लक्ष्मी विलास बैंक मॉरेटोरियम के अंदर आ गया है, मर्जर होने वाला है डीबीएस बैंक के साथ। सवाल सबसे पहले यही बनता है सर, डिपॉजिटर्स का क्या होगा और शेयर होल्डर्स का क्या होगा, क्योंकि दो मेजर कंसर्न्स यहीं से आ रहे हैं।
देखिए दीप, जहाँ तक डिपॉजिट होल्डर्स का सवाल है, उन्हें तो चिंता करने की बहुत ज़रूरत नहीं, उनके लिए थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन वक्त लगने के साथ उनकी डिपॉजिट उन्हें मिल जाएगी। फिलहाल पच्चीस हज़ार रुपये की लिमिट एक महीने के लिए आरबीआई ने रखी है मॉरेटोरियम पीरियड में, तो तब तक आप पच्चीस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं। और उसके बाद चूंकि बैंक पूरा डीबीएस बैंक को जा रहा है और ऐसे में उनकी डिपॉजिट सेफ है, वक्त लग सकता है। और जिस तरह से पूरा ये अरेंजमेंट आरबीआई ने किया है, मॉरेटोरियम में डाला और मॉरेटोरियम में डालते ही इस बात का ऐलान किया कि डीबीएस बैंक एलवीबी को अब खरीद लेगा या उसे एलवीबी ट्रांसफर किया जाएगा, तो इसका मतलब क्लियर कट है कि प्लान ऑफ एक्शन पहले से तैयार था और ऐसे में डिपॉजिट होल्डर्स को पैनिक से बचाने के लिए आरबीआई ने ये किया है। तो जो जिन लोगों की डिपॉजिट्स हैं और जिन लोगों के सिक्योर्ड बॉन्ड्स हैं, मुझे नहीं लगता कि उन्हें चिंता करने की जरूरत है। उनके लिए क्लियर कट है, थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन उनके पैसे सेफ हैं और उन्हें पैसे मिल जाएंगे। लेकिन जहां तक शेयर होल्डर्स का सवाल है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि शेयर होल्डर्स को कुछ भी नहीं मिलने वाला है। इनफैक्ट आपके शेयर की वैल्यू एक तरह से आप जीरो मानकर चलिए, अभी तक जो कुछ समझ में आ रहा है, जो कुछ पड़ा है उस हिसाब से, क्योंकि आरबीआई ने अपने सर्कुलर में ये साफ साफ कहा है कि जो मेंबर्स हैं, मेंबर्स का मतलब शेयर होल्डर ही समझा जाए, जो मेंबर्स है और जो क्रेडिटर्स है उनके लिए अब रिजर्व्स और सरप्लस के बाद कुछ भी वैल्यू बची नहीं है। और ऐसे में शेयर्स डीलिस्टिंग हो, डीलिस्ट हो जाएंगे और जाहिर सी बात है कि अगर शेयर्स में वैल्यू नहीं बची और शेयर्स डीलिस्टिंग होंगे तो उसके बाद आपके पास बचा क्या, कुछ भी नहीं। और जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं या जिन्होंने किसी वो बॉन्ड्स खरीद रखे हैं जो अनसिक्योर्ड हैं, तो उनके लिए भी किसी तरह का पेमेंट आने की गुंजाइश खत्म हो चुकी है। तो इसे एक तरह से आप अच्छी बात ये कह सकते हैं कि आरबीआई ने शुरुआत में साफ कर दिया। दूसरी तरह से खराब बात ये कह सकते हैं कि अगर किसी कमजोर बैंक को किसी दूसरे बैंक को ट्रांसफर किया जा रहा है तब भी तब भी इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए कुछ भी नहीं बचता है और अनसिक्योर्ड बॉन्ड होल्डर्स के लिए कुछ भी नहीं बचता है। ये येस बैंक के बाद दूसरा मामला है जहां पर कुछ दूसरे बैंक्स आकर किसी कमजोर बैंक को बचाने की कोशिश करें, लेकिन येस बैंक के केस में और इसमें एक बड़ा फर्क यह है दीप कि येस बैंक के केस में साफ तौर पर आरबीआई ने इक्विटी शेयर होल्डर्स की वैल्यू जीरो नहीं की थी और रिजर्व सरप्लस को जीरो नहीं किया, लेकिन यहां पर इक्विटी शेयर होल्डर्स की वैल्यू जीरो की जा रही है, यानी कि इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए अब लक्ष्मी विलास बैंक में कुछ भी नहीं बचा है। तो ये ये एक बड़ा झटका है इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए, भले ही मार्केट के साढ़े चार सौ पांच सौ करोड़ रुपए के आसपास जो भी हो, लेकिन जो कुछ भी है वो पैसा एक तरह से जीरो होता हुआ दिख रहा है। अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि डीबीएस को ही आरबीआई ने क्यों दिया है, ये इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि इससे पहले दो प्रयास लक्ष्मी विलास बैंक को खरीदने के लिए हो चुके हैं। जहां तक मुझे याद है एक प्रयास इंडिया बुल्स हाउसिंग ने किया था। इंडिया बुल्स हाउसिंग के पास पांच परसेंट स्टेक भी है, four point nine nine percent stake है, और उन्होंने पूरा प्रयास किया था। मुझे अच्छे से याद है नौ सौ रुपए के आसपास जब इंडिया बुल्स का दाम होता था तब उन्होंने मर्जर रेशियो भी अनाउंस किया, ड्यू डिलीजेंस भी किया और उसके बाद आरबीआई ने मना कर दिया। अब इंटरेस्टिंग चीज है कि आरबीआई ने तब इंडिया बुल्स हाउसिंग को मना किया कि नहीं, वो लक्ष्मी विलास बैंक उन्हें नहीं देना चाहते हैं, और अगर दिया होता तो उस समय इंडिया बुल्स हाउसिंग का नौ सौ रुपए का दाम था। आज देखिए भाव क्या हो गया है, इंडिया बुल्स का भी भाव देख लीजिए, लक्ष्मी विलास बैंक का भी देख लीजिए। लेकिन उन्हें मना करने के बाद एक और क्लिक्स पार्टनर्स, उन्होंने साढ़े चौदह सौ करोड़ रुपए में लक्ष्मी विलास बैंक को खरीदारी करने की अपनी बिड रखी थी, वो भी आरबीआई ने मना कर दी। वो दोनों बिड मना करके आप डीबीएस को दे रहे हैं, और वो भी तब जब डीबीएस जीरो वैल्यू दे रहा है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए जीरो वैल्यू है, अनसिक्योर्ड बॉन्ड होल्डर्स के लिए जीरो वैल्यू है, लेकिन उसके बावजूद दो बेहतर प्रपोजल नहीं देकर फाइनली अब लक्ष्मी विलास बैंक के लिए जो प्रपोजल आया तीसरा, वो इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए बेहद खराब है, इसमें कोई डाउट नहीं है। डिपॉजिट होल्डर्स तो बच जाएंगे, लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए साढ़े पंद्रह रुपए पूरे के पूरे गए दीप। तो ये इंटरेस्टिंग है कि साढ़े चौदह सौ करोड़ की क्लिक्स पार्टनर्स की डील भी आरबीआई ने रिजेक्ट की, इंडिया बुल्स की डील्स भी रिजेक्ट की। इंडिया बुल्स का समझ में आ सकता है कि आ, उन्हें कंसर्न्स रहे होंगे कि भाई चलिए हमें आ, और इंडियन प्रमोटर्स को नहीं देना है, या जिनके डाइवर्स इंटरेस्ट हैं अलग अलग फील्ड में, शायद वो ड्यू डिलीजेंस में आरबीआई को कम समझ में आता होगा। क्लिक्स पार्टनर्स वहां मना किया, वो इंटरेस्टिंग है, जबकि वो साढ़े चौदह सौ करोड़ रुपए देने को तैयार थे। आज भी देखिए, आज की मार्केट कैप से लगभग तीन गुना वो होता पैसा, लेकिन अब जो भी है, इस वक्त जो लक्ष्मी विलास बैंक में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वो वाकई में चिंताजनक है बैंकिंग सिस्टम के लिहाज से। इस लिहाज से तो मेरे लिए एक सिंपल सिस्टम ये बचता है दीप की, इसका मतलब टॉप के पांच सात बैंक सेफ हैं अगर मैं वहां पर शेयर खरीद कर रखता हूं, या मैं अनसिक्योर्ड बॉन्ड, क्योंकि आपने देखा जो अनसिक्योर्ड बॉन्ड्स और ए वन बॉन्ड्स जो येस बैंक के थे उनके भी बॉन्ड होल्डर्स के पैसे लगभग जीरो हो गए। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप बैंक को पैसा उधार देते हैं या बैंक का शेयर खरीदते हैं और वो पैसा आपका हंड्रेड परसेंट रिस्क पर है, तो ये आपके लिए क्वेश्चन मार्क उठा रहा है। अब इसमें दो चीजें हो सकती है। पहली चीज तो है कि आज बैंक निफ्टी बैंकिंग शेयर इस बात को लेकर दबाव में हो कि लक्ष्मी विलास बैंक भी गया, एक के बाद एक कई सारे बैंक्स ऐसे हैं, आज भी कुछ बैंक्स ऐसे हैं जो पाँच सात आठ दस रुपए में ट्रेड कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की मैं बात कर रहा हूं, कल को पता नहीं उनमें से किसी और बैंक का नंबर आ जाए और आपको लगे कि ये तो प्रॉफिट दिखा रहा था बैंक, लेकिन अचानक से क्यों आरबीआई के मॉरेटोरियम में आ गया, कुछ भी हो सकता है। तो नेगेटिव साइड पर देखें तो बैंकिंग सिस्टम पर क्वेश्चन मार्क है, पॉजिटिव साइड पर देखें तो इसका मतलब ये है कि अब एज ए शेयर होल्डर मुझे समझ में आता है कि मुझे टॉप पांच सात बैंकों के अलावा किसी भी बैंक का शेयर रखने में उतनी रिस्क है, तो मैं आ, किसी H D F C, I C I C I, Kotak या चार पांच सात जो टॉप बैंक है उनके नीचे जाऊं ना। तो ये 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 बड़ा क्वेश्चन मार्क शेयर होल्डर के दिमाग में आज जरूर आएगा कि क्या वाकई में जो मिड कैप प्राइवेट बैंक्स हैं, जो पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस रुपए वाले बैंक हैं, जिन्हें आप हमेशा थोड़ा सा ये सोचते हैं कि वैल्यू पिक हो सकती है, टर्न अराउंड केस हो सकते हैं, क्या वाकई में वहां उनके शेयर खरीद के रखना समझदारी है, या फिर आपको सिर्फ और सिर्फ भले रिटर्न कम मिले लेकिन क्वालिटी और टॉप तीन, टॉप पांच, टॉप दस बैंक के साथ ही रहना है। तो ये एक बड़ा लेसन है लक्ष्मी विलास बैंक से कि भले ही महंगा है लेकिन आपको बड़े बैंक के साथ ही रहना होगा। तो दोनों तरह से बाजार देख सकता है, एक तरफ बैंकिंग सिस्टम पर दबाव इस वजह से आ सकता है कि एक बैंक और मुश्किल में, और दूसरी तरफ ये है कि पॉजिटिव साइड पर यह है कि मुश्किल में है, लेकिन आरबीआई का क्विक एक्शन हुआ है और प्लान्ड एक्शन हुआ है। और दूसरा यह कि फिर ऐसे में बैंक निफ्टी और बैंकिंग शेयर तो दिग्गजों से चलते हैं, और दिग्गजों के लिए तो ये अच्छी खबर है कि जितने कमजोर बैंक कम हो उतना बढ़िया है। अब डीबीएस को के लिए ये अच्छा है कि वो हिंदुस्तान में पैर जमाना चाहते हैं, रिटेल में जाना चाहते हैं। लाइसेंस लेने से बेहतर है कि किसी एग्जिस्टिंग कमजोर बैंक में जहां आपको एक वैल्यू मिल रही है, और वाकई में इसमें कोई डाउट नहीं कि डीबीएस को तो वैल्यू मिली है, क्योंकि उन, उनके पास लाइबिलिटीज नहीं आ रही है, उनके पास इक्विटीज नहीं आ रही है, उसके बावजूद उन्हें लक्ष्मी विलास बैंक के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रांचेस पे उन्हें आ, वो, वो मौका मिल रहा है। तो मुझे लगता है डीबीएस के लिए ये एक अच्छी डील है। आरबीआई को कोई न कोई किसी न किसी को ढूंढ कर देना था, आरबीआई ने वो काम किया। इस पूरे एपिसोड में अगर मरे हैं तो लक्ष्मी विलास बैंक के शेयर होल्डर्स और अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स, उनके लिए आज का दिन बेहद खराब है।
बिल्कुल, तो जो लक्ष्मी विलास बैंक के शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए तो डेफिनेटली हाँ, आज का दिन खराब है। देखते हैं किस तरह का मूव आता है सर, पर आपने तो विस्तार में समझा दिया लक्ष्मी विलास बैंक की खबर और उसका इम्पैक्ट वहां पर नजर रहेगी। सर बैंक्स पर फोकस इसलिए भी रहेगा क्योंकि मॉरेटोरियम मामले में सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई है, पर इसके अलावा बैंक्स पर क्या नजर रख रहे हैं, मार्केट एक्शन पर क्या नजर रख रहे हैं सर, क्योंकि एक और रिकॉर्ड रन हमने देखा है, उसके बाद थोड़ा ग्लोबल क्यूज भी थमे हैं, तो क्या आज एक डे ऑफ कंसोलिडेशन हो सकता है, ये मानकर चलना चाहिए?
दीप, दो तीन चीजें इसमें मैं कहना चाहता हूं। पहली चीज तो ये कि आप किसी भी तरह से लक्ष्मी विलास बैंक को ये सोचकर खरीदने की कोशिश न करें कि डीबीएस जैसा एक अंतर्राष्ट्रीय बैंक इसे टेक ओवर करने जा रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आपके पास शेयर हैं नीचे के सर्किट पर भी आप निकलने की कोशिश करें, अगर आप बेच पाएं तो आप सौभाग्यशाली हैं, मुझे नहीं पता आप बेच पाएंगे या नहीं बेच पाएंगे। तीसरी चीज, बैंकिंग शेयरों के लिए दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक मॉरेटोरियम और दूसरा ये। मॉरेटोरियम वाले मामले में पता नहीं आज फाइनल फैसला आएगा, संभावना कम है, अभी सुनवाई जिस तरह से चल रही है लगता है अभी भी पक्ष और तर्क रखे जाएंगे, तो अभी भी उसमें वक्त लगेगा, तो वो एक तरह से आपके लिए न्यूट्रल सी इवेंट होगी, वहां से जो भी खबरें आएंगी जिस तरह की आएगी उस पर छोटा मोटा रिएक्शन आ सकता है। तो मुझे सिर्फ ये देखना है कि बैंक्स पर आज बैंकिंग सेक्टर और बैंक्स लक्ष्मी विलास बैंक की इस खबर पर किस तरह से एक्शन दिखाते हैं। मेरा जो समझना है वो ये है कि दिग्गज बैंकों के लिए मैं इस खबर को नेगेटिव नहीं मानता, इनफैक्ट उल्टा मैं पॉजिटिव समझता हूं कि ज्यादा भरोसा अब लोगों का और बड़े बैंकों पर बढ़ेगा। लेकिन मिड कैप प्राइवेट बैंक्स, जो छोटे-छोटे प्राइवेट बैंक्स हैं जिनमें कुछ अच्छे बैंक्स भी हो सकते हैं, वो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि क्या आज उन शेयरों पर दबाव रहता है। तो ये, ये मेक और ब्रेक वाला मामला है। तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि आज के बाजार की चाल आपके लिए फिर से बैंक निफ्टी डिसाइड करेगा, और बैंक निफ्टी के लिए ये दो तीन फैक्टर हैं। अच्छी बात यह है कि मिड कैप प्राइवेट बैंक्स का बैंक निफ्टी में कोई एक्सपोजर है नहीं, वेटेज है नहीं, तो वहां पर कम से कम आपको ये रिलीफ है कि उनकी वजह से बैंक निफ्टी गिर नहीं सकता, और बल्कि बड़े शेयर बड़े बैंक्स के लिए तो इसे पॉजिटिव ही समझे। दूसरा, दो तीन लिस्टेड कंपनियां हैं जिनके ऑलरेडी स्टेक हैं, एक जिसमें Shree infra, S R E I infra इनकी स्टेक है, लेकिन वो S R I infra already penny stock हो चुका है। इंडिया बुल्स हाउसिंग में शॉर्ट कॉल देता था, पाँच परसेंट स्टेक उनकी है, लेकिन already India Bulls housing finance का स्टॉक एफ एन ओ बैन में है। तो एफ एन ओ बैन में आज लॉन्ग अनवाइंडिंग इस खबर के चलते हो सकती है कि इंडिया बुल्स हाउसिंग ने जो स्टेक अपनी रखी हुई थी लक्ष्मी विलास बैंक में, या उन्हें कहीं न कहीं उम्मीद रही होगी कि आगे पीछे हम कोशिश करके किसी न किसी तरह से लक्ष्मी विलास बैंक को लेंगे, आ, और आ, एक हाउसिंग फाइनेंस से बैंक बनने की जो उनकी आ, ख्वाहिश थी उस पर अब पूरी तरह से ब्रेक लग गया है। क्योंकि आम, आ, होता ही है कि आप एनबीएफसी से बैंक बनते हैं तो आपको सस्ते फंड्स पर एक्सेस होता है, आप सस्ते डिपॉजिट्स ले, ले सकते हैं और लीवरेजिंग का फायदा मिलता है, इसलिए बड़े कॉर्पोरेट्स बैंक बनने की कोशिश करते हैं। यही बड़ा फायदा है कि आपको सस्ते फंड्स मिल जाते हैं, लेकिन वो अब एक तरह से फुल स्टॉप बन चुका है। तो इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस आज ये स्टॉक गिर सकता है। मैंने शॉर्ट कॉल सिर्फ इसलिए नहीं दिया क्योंकि शॉर्ट कॉल देने का फायदा नहीं, एफ एन ओ बैन में है, कैश में आप बेच नहीं पाएंगे। तो आज इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के स्टॉक पर भी आज दबाव दिखेगा इस खबर के चलते। जी दीप।
बिल्कुल अनिल जी, तो Srei infra, India Bulls housing finance, specially India Bulls housing finance यहाँ पर नज़र रखनी पड़ेगी। चलिए सर, फिर नज़र रखते हैं बाकी मार्केट एक्शन किस तरह से आप समझ रहे हैं आज के लिए। थोड़ा कंसोलिडेटरी मूव आती हुई दिख सकती है, क्या क्या रीडिंग है आज के संकेतों की?
देखिए, ग्लोबल संकेत न्यूट्रल हैं, बहुत खराब नहीं, बहुत अच्छे नहीं। डेढ़ सौ पॉइंट डाउ का गिरना कोई खास बात नहीं है और पच्चीस पचास पॉइंट नीचे होना कोई खास बात नहीं। देखिए, आप अगर मिनट टू मिनट देखेंगे तो आपको लगेगा कि अरे आज हरे निशान में नहीं दिख रहा, लेकिन रोज हरे निशान में नहीं दिख सक-, दिख सकते हैं, नहीं रोज आप लाल निशान में दिख सकते हैं, वो बहुत क्लियर कट है, राइट। तो अ, सिंपल चीज ये है कि ठीक है, अ, थोड़ा बहुत अगर बाजार इतनी तेज दौड़ लगाने के बाद कंसोलिडेट करते हैं, इन लेवल्स पर वक्त बिताते हैं, बहुत सही है, अच्छी बात है। और दूसरी बात ये कि देखिए, हर बड़े लेवल को बाजार को रेस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि बड़े लेवल को पार करने के लिए जो ताकत, जो पैसा, जो सेंटिमेंट और जो फंडामेंटल्स होने चाहिए वो जरूरी है। आप आ, बिना फंडामेंटल्स के, बिना पैसे की ताकत के और सिर्फ अच्छे सेंटिमेंट के दम पर भागेंगे तो वो दौड़ आपकी लंबी नहीं होगी, छोटी होगी। अब तेरह हजार का बड़ा लेवल आपके सामने है और तेरह हजार के लेवल को पार करने के लिए आपको तीन चार चीजें चाहिए। पहला, अच्छा सेंटिमेंट आपके पास है, अच्छा फंड फ्लो, एफ आई की दमदार खरीदारी है, अच्छे फंडामेंटल्स आपके लिए नतीजे अच्छे आते हुए दिख रहे हैं। तो तीन चीजें आपके पास है। चौथी चीज क्या है, जो डेटा, डेटा भी आपके लिए अच्छे हैं, बस हल्की सी रुकावट का संकेत इसलिए देते हैं कि मंथली और वीकली दोनों एक्सपायरी में अगर आप दोनों देखेंगे तो तेरह हजार के कॉल ऑप्शन पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। तो एक दो दिन अगर आप यहां पर वक्त बिताएं, कंसोलिडेट करें, आपके स्टॉक्स चर्न करें, सेक्टर्स रोटेशन हो और उसके बाद आप तेरह हजार को पार करके टिकें, तो वो आपकी जो तेजी बनेगी वो ज्यादा टिकाऊ होगी। टच एंड गो वाले में मजा नहीं है कि आप गए, छुआ, नीचे आ गए, वहां पर बिकवाली आ गई।
बेहतर क्या है? बेहतर ये कि आप तेरह हजार को पार करके टिके और वहां से और बेस बनाकर आगे बढ़े। तो ये बेस फॉर्मेशन अगर अगले एक दो trading सेशन में होता है, इस एक्सपायरी तक होता है कि बाजार नीचे में 12,700, 12,650 का बेस बना रहा है, ऊपर में 13,000 के आसपास आकर रुक रहा है, ये तीन सौ, साढ़े तीन सौ पॉइंट की रेंज में अगर बाजार रुक-, रुकता है, वक्त बिताता है, तो ये बाजार की सेहत के लिए अच्छा है। यहाँ पर बाजार, अ, फिर ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस भी देखता है, खरीदने वालों में कितना कॉन्फिडेंस है, या जो लोग प्रॉफिट बुक करके इन-, सिर्फ इस बात का इंतजार कर रहे थे कि जहां ब्रेक लगेगा, जहां रुकेगा वहीं से हम प्रॉफिट बुक करेंगे, तो उनकी बिकवाली खत्म हो जाती है क्या? तो मुझे लगता है कि एक दो दिन कंसोलिडेशन के हो सकते हैं, छोटी रेंज के हो सकते हैं, लेकिन अभी भी किसी भी तरह से बाजार की ताकत में कमी नहीं है। और कल के डेटा जो हम आगे विस्तार से बातचीत करेंगे दीप, बेहद मजबूत है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो आइए आपको संकेत बता दूं, ग्लोबल संकेत न्यूट्रल रखे हैं मैंने, एफ आई के संकेत पॉजिटिव साइड पर है, पॉजिटिव नहीं सुपर पॉजिटिव वेरी स्ट्रॉन्ग। घरेलू फंड्स के संकेत नेगेटिव है, वायदा कारोबार के संकेत न्यूट्रल साइड पर है आज के लिए। सेंटीमेंट और ट्रेंड लगातार पॉजिटिव सुपर पॉजिटिव बना हुआ है, ये आपके लिए आज के संकेत। जी दीप,
बिल्कुल, तो आज के संकेत तो अच्छे ही आ रहे हैं और ज़्यादातर आप क्यूज देखें तो पॉजिटिव या न्यूट्रल ही दिखेंगे। रेंज फिर क्या निकल कर आती है सर आज के लिए?
12,750 12,800 आज के लिए दिन की मजबूत, अ, सपोर्ट जोन है। अ, इनफैक्ट 12,700 तक, 12,700 से 12,800 की रेंज में दीप मल्टीपल सपोर्ट है, हर 25-25 पॉइंट पर nifty पर द-, तगड़े, अ, सपोर्ट लेवल है, तो आराम से कोई दिक्कत वाली बात नहीं। 12,750 12,800 में आज के लिए सपोर्ट जोन देख रहा हूं। 12,925 12,975 आज के लिए ऊपरी रेंज है, और अगर इसे पार करके टिके तो बारह, तेरह हजार पच्चीस, तेरह हजार पचहत्तर ये आपके लिए प्रॉफिट बुकिंग जोन ऊपर की तरफ बनेगा। बैंक nifty 28,750, 28,850 दिन के लिए तुरंत मजबूत सपोर्ट जोन है, इसके नीचे, अ, फिसलने की संभावनाएं कम है, होगा तो फिर तब देखेंगे, तब आपके लिए पच्चीस चार सौ पचास, पच्चीस छह सौ की रेंज आती है, माफ कीजिएगा अट्ठाईस चार सौ पचास, अट्ठाईस छह सौ की रेंज आती है, जहां तक जा सकता है, लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। उनतीस हजार दो सौ पचहत्तर, उनतीस हजार पाँच सौ पचास ये बैंक nifty पर हायर रेंज है, आ, इसको पार करके अगर टिके, वैसे संभावना कम है, लेकिन अगला टारगेट जो बनेगा बैंक nifty का वो उनतीस सात सौ पचास से लेकर उनतीस हजार नौ सौ का बनेगा। इस रेंज पर आपको नजर रखनी है, ये आपके लिए बड़े रेंज वाले लेवल हो गए। अब आपको छोटी रेंज बता दूं दिन की, 12,800, 12,925। संभावना ये कि आज बाजार ज्यादा वक्त इसी रेंज में बिताएं। इस रेंज के जिस तरफ बाहर निकला 75 पॉइंट का, 50 पॉइंट का मूव और गिन लीजिए। अगर 12,800 तोड़ता है तो 12,750 तक की जगह खुलती है और 12,925 को पार करके टिकते हैं, ज्यादा प्रिसाइजली 12,935 कल का हाई पार करके टिके, तो आप 12,975 तक जाने की कोशिश कर सकते हैं। बड़ी रेंज 12,700 से लेकर 13,025 की निकल कर आती है। ये आपके लिए इस वक्त, अ, बड़ी रेंज nifty पर हो सकती है। बैंक nifty अट्ठाईस हजार आठ सौ पचास, उनतीस हजार दो सौ पचहत्तर, ये बैंक nifty की आज की छोटी रेंज है। अट्ठाईस सात सौ पचास से लेकर उनतीस हजार पाँच सौ पचास ये बैंक nifty की मीडियम रेंज होगी और अट्ठाईस हजार छह सौ से लेकर उनतीस हजार सात सौ पचास दीप, ये बैंक nifty के लिए आज की बड़ी रेंज आप मानकर चल सकते हैं। जी दीप।
ओके, तो यह है आपके लिए दिन की रेंजेस सर। पर जो आप क्यूज बता रहे थे क्या समझना चाहिए सर, जहां तक एफ की पोजीशनिंग है, पीसीआर क्या संकेत दे रहा है?
देखिए पुट कॉल रेशियो अनचेंज है, एक उनसाठ पर कोई बदलाव नहीं हुआ है। आ, मजे की बात है कि देखिए बाजार मजबूती के साथ बंद हो रहे हैं, लेकिन पुट कॉल रेशियो जस का तस है, पोजीशन मेंटेन है। एफ आई की नेट लॉन्ग पोजीशन थोड़ी सी बढ़ी है, सड़सठ परसेंट से सत्तर परसेंट के आसपास आई है। अभी भी थोड़ी और जगह है एफ आई की तरफ से नेट लॉन्ग बढ़ाने की, वो बढ़ा सकते हैं थोड़ा और। विक्स चार परसेंट बढ़कर आया उन्नीस अस्सी के आसपास, थोड़ी सी वॉलेटिलिटी बढ़ने का या प्रॉफिट बुकिंग का ये संकेत दे रहा है। जिन लोगों की तेजी की पोजीशन है बाजार में उनके लिए स्टॉप लॉस बारह हजार सात सौ पचास का होना चाहिए। आपको और डीप और सेफ स्टॉप लॉस लगाना है कि मेरा ट्रिगर ही ना हो तो फिर बारह सात सौ का लगा लीजिए, अदरवाइज बारह सात सौ पचास सही स्टॉप लॉस है इंट्राडे भी और क्लोजिंग बेसिस पर भी। बैंक nifty अट्ठाईस हजार सात सौ ये इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पर स्टॉप लॉस, जिनको छोटा स्टॉप लॉस रखना है वो उनतीस हजार का भी रख सकते हैं इंट्राडे के बेसिस पर, लेकिन सही बुकिश स्टॉप लॉस आप गिनेंगे तो कल के लोज का बनता है और वो है अट्ठाईस हजार सात सौ का। शॉर्ट पोजीशन कायदे से होनी नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा तो है नहीं कि है नहीं, है काफी लोगों की, और जिनकी है अब वो स्टॉप लॉस तेरह हजार का रख लें। तेरह हजार के पार निकल कर टिके या बंद होता दिखे तो फिर एग्जिट कर ले, उसके बाद इंतजार न करें। उनतीस हजार तीन सौ छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूं बैंक nifty पर, उनतीस तीन सौ के ऊपर निकल कर टिके या क्लोज होता दिखे तो आप पोजिशनल ट्रेडर हैं या इंट्राडे ट्रेडर हैं, जैसे भी हैं आप एग्जिट कर लें, ये आपके लिए ठीक रहेगा। जी दीप,
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए अहम लेवल्स एग्जिस्टिंग पोजीशंस के लिए। नई पोजीशन सर कैसे बनाएंगे?
नई पोजीशन के लिए दीप आपको खरीदनी है। nifty अगर बारह सात सौ पचास, बारह आठ सौ की रेंज में अगर आपको मिलता है तो ये बहुत ही बढ़िया लेवल होगा, बहुत बढ़िया रेंज होगी जहां पर आपको खरीदारी करनी चाहिए। बारह हजार सात सौ आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, बारह हजार आठ सौ पचहत्तर, बारह हजार नौ सौ पच्चीस, बारह नौ सौ पचहत्तर, तेरह हजार और तेरह हजार पच्चीस, ये है आपके लिए वो तमाम लेवल्स जिन पर आपको नजर रखनी है खरीदारी करने के लिहाज से। जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं बैंक nifty बारह हजार नौ सौ पचहत्तर, तेरह हजार पच्चीस परफेक्ट रेंज है, अगर वहां मौका मिलता है तो जरूर आपको शॉर्ट पोजीशन बनानी चाहिए। और तेरह हजार एक सौ का आप स्टॉप लॉस लगा लें, बारह नौ सौ पच्चीस, बारह आठ सौ पचहत्तर और बारह आठ सौ पच्चीस तक के टारगेट के लिए आपको बिकवाली भी ऊपर करनी चाहिए। जो बहुत एग्रेसिव ट्रेडर हैं उनके लिए अगर शॉर्ट है और फ्रेश करना चाहते हैं, कहाँ खुलेंगे उस हिसाब से देखेंगे, बहुत गैप से खुले तो तुरंत खरीदेंगे, गैप से ऊपर आए तो तुरंत बेचेंगे। ये दोनों ही चीजें आपको साफ दिख रही है। आइए बैंक nifty अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पचास ये ठीक रेंज है जहाँ पर बैंक निफ्टी में आपको खरीदारी करनी चाहिए। अट्ठाईस हज़ार छह सौ का आपका स्टॉप लॉस होगा। उनतीस हज़ार, उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर, उनतीस हज़ार दो सौ पचहत्तर, उनतीस हज़ार पाँच सौ पचास और सात सौ पचास, ये तमाम वो लेवल्स है जिसके लिए खरीदारी करनी है। और दीप, आपने कल देखा उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर का फाइनल टारगेट भी बैंक निफ्टी पर कल हासिल होता हुआ दिखा। बहुत एग्रेसिव ट्रेडर हैं और अगर आप दो रिस्क को ध्यान में, लक्ष्मी विलास बैंक की वजह का सेंटिमेंट और दूसरा मोरेटोरियम वाले मामले की सुनवाई, इन दोनों को ध्यान में रखते हुए अगर आप बहुत एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो आप एक चांस ले सकते हैं अट्ठाईस नौ सौ पचास से उनतीस हज़ार पचास की रेंज में खरीदारी करने का। बेहद स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपका अट्ठाईस नौ सौ का होना चाहिए, एक चांस वहां से ले सकते हैं और ऊपर के टारगेट फिर वही बनेंगे उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर के आगे के टारगेट्स। ये आपके लिए बैंक निफ्टी के टारगेट्स। निफ्टी उनतीस हज़ार पाँच सौ पचास, उनतीस हज़ार सात सौ पचास परफेक्ट रेंज है जहां पर आपको शॉर्ट करना चाहिए। उनतीस हज़ार नौ सौ का आपका स्टॉप लॉस होगा। उनतीस हज़ार तीन सौ, उनतीस हज़ार दो सौ और उनतीस हज़ार पचास, ये तीन टारगेट के लिए शॉर्ट करना चाहिए। आ, बेहतर ये होगा अगर गैप से काफ़ी नीचे खुले और एक अच्छा मौका मिले तो खरीदारी की कोशिश करनी चाहिए। ठीक उसी तरह से कल भी जैसा हमने कहा कि निफ्टी के मुकाबले में बैंक निफ्टी में कंफर्ट ज़्यादा है। आप देखिए दीप, सुबह जो जिन लेवल पर निफ्टी खुला, निफ्टी ने पूरे दिन भर अपना सुबह का हाई क्रॉस नहीं किया, जबकि बैंक निफ्टी ने तीन बार या चार बार नया हाई बनाया और दिन के हाईएस्ट पॉइंट पर जाकर बंद हुआ। इसीलिए कल का ट्रेड निफ्टी के बजाय बैंक निफ्टी पर था। आज बैंक निफ्टी पर क्लियर कट ट्रेड मैं इसलिए अभी नहीं दे रहा हूं, मैं इन दोनों फैक्टर्स को देखते हुए, सुप्रीम कोर्ट वाले मॉरेटोरियम वाले मामले की सुनवाई से मुझे बहुत ज्यादा चिंता नहीं कि वहां से बैंक निफ्टी पर कोई बड़ा उछाल या गिरावट आ सकती है, लेकिन लक्ष्मी विलास बैंक को लेकर मार्केट किस तरह का रिएक्शन देता है, मेरी रीडिंग ये है कि दिग्गज शेयरों के लिए अच्छी है तो कोई बैंक निफ्टी पर दिक्कत नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये मेरी रीडिंग है। मार्केट किस तरह से देखता है, कैसे देखता है, बैंकिंग सिस्टम से पे एक सेक्टर पे सवाल उठता है और उस लिहाज से बैंक्स खराब हो तो वो भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। जरूरी तो नहीं कि आप और हम जो सोचें बाजार वैसे ही सोचे, अपना अपना एनालिसिस है। तो मेरा एनालिसिस ये है कि बैंकिंग बड़े बैंकों के लिए खराब नहीं है और बड़े बैंकों के लिए खराब नहीं है तो फिर ठीक है, आ, अच्छी बात है। दूसरी तरफ से आप ये भी देख सकते हो कि भाई आ, ऐसे एक एक करके बैंक इस तरह से अगर मुश्किल में आएंगे या फिर अगर डीबीएस जैसा एक और बैंक आकर कॉम्पिटिशन पैदा करेगा, आप नेगेटिव साइड से वैसे भी देख सकते हो। तो देखते हैं बाजार कैसे रिएक्शन देता है, उसके बाद बैंक निफ्टी पर तय करेंगे कि कहां से एंट्री करनी है, क्या करना है। लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि ठीक है, अल्टीमेटली क्या है कि अगर एक कोई समस्या है, अगर एक कोई बीमारी है तो आप उसका इलाज करेंगे। इलाज करते वक्त चाहे आप गोली खाएं कड़वी लगेगी, सर्जरी करें दर्द होगा, लेकिन उसके बाद जो आराम मिलता है वो ठीक है। तो ये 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 एक ट्रीटमेंट हो गया लक्ष्मी विलास बैंक का। आ, अब इस ट्रीटमेंट में नेचुरली दर्द हुआ है शेयर होल्डर्स को, दर्द हुआ है अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स को, लेकिन अब ठीक है, अल्टीमेटली कभी न कभी तो इसका इलाज होना था, शायद पहले होता तो बेहतर था, लेकिन पहले नहीं हुआ, न इंडिया बुल्स हाउसिंग को गया, न क्लिक्स पार्टनर्स को गया। मैं एक चीज़ बता दूं, मैं कोई ये वकालत भी नहीं कर रहा हूं कि इन दोनों को दिया जाना चाहिए, लेकिन ये है कि शायद अगर थोड़ा पहले डिसीजन होता और अब उसकी भी वजह रही होंगी, लेकिन अगर वो हो जाता तो शायद इक्विटी शेयर होल्डर्स की वैल्यू जीरो नहीं होती। मुझे तकलीफ इसी बात की कि इक्विटी शेयर होल्डर्स की वैल्यू जीरो होने जा रही है। इसमें येस बैंक की तरह का मामला नहीं कि जीरो नहीं, हालांकि येस बैंक में भी पंद्रह रुपए का स्टॉक है तो कौन सा ऐसा बड़ा बच गया पैसा, लेकिन एक उम्मीद बची है कि कभी येस बैंक टर्न अराउंड होगा, टर्न अराउंड होने के बाद एक स्टेबल बैंक बन जाएगा, आज नहीं तो कल कुछ पैसे बनेंगे, कुछ पैसे बच सकते हैं। लक्ष्मी विलास बैंक में वो सारी की सारी उम्मीदें धराशायी होगी, खत्म हो गई। जी दीप।
बिल्कुल, तो डेफिनेटली ये खबर है जिसकी वजह से बैंक्स फोकस में रहेंगे, पर देखते हैं किस तरह का एक्शन आएगा। एक्शन वैसे कल भरपूर था बैंकिंग स्टॉक्स में और बैंक निफ्टी में इन पर्टिकुलर। अनिल जी की मॉर्निंग स्ट्रैटेजी, आफ्टरनून स्ट्रैटेजी दोनों सुपर हिट रही और हमने देखा कि दोनों पर टारगेट्स आसानी से अचीव होते हुए दिखे। एक बार देख लेते हैं बैंक निफ्टी पर आपको क्या सलाह दी गई थी।
बैंक निफ्टी जरूर खरीदा जा सकता है, यहाँ पर भी अट्ठाईस हजार आठ सौ के आसपास बैंक निफ्टी खुल रहा है तो यहाँ पर खरीदा जा सकता है। अट्ठाईस आठ सौ पचास के पार निकल कर टिके तो फिर तो पक्के तौर पर खरीदिए। उनतीस हजार के आसपास का पहला टारगेट बनेगा और उसके बाद उनतीस एक सौ पचहत्तर के आसपास के दूसरे टारगेट के लिए। तो मुझे लगता है कि गैप से खुलने के बाद बैंक निफ्टी में ज्यादा स्कोप नजर आता है।
शुरुआती सत्र में नौ बजकर आठ मिनट पर अनिल जी ने, आप, ने आपको कहा था अट्ठाईस हज़ार आठ सौ के करीब बैंक निफ्टी खुल रहा था, खरीदारी करिए। उनतीस हज़ार, उनतीस हज़ार पचहत्तर के दो टारगेट्स है और अब दोनों टारगेट्स हिट हो चुके हैं। दिन की ऊंचाई पर बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है 500 अंकों की तेजी के साथ। स्ट्रैटेजी रही जहां तक बैंक निफ्टी का सवाल है, देखते हैं आज कैसा एक्शन रहेगा। सर, वायदा कारोबार के बैन में आठ स्टॉक से आठ ही बने हुए हैं, पर उसमें एक मूवमेंट हुआ है। टाटा मोटर्स अब बाहर आ गया है और टाटा स्टील की फ्रेश एंट्री हो गई है। पहली बार मैं देख रहा हूं कि टाटा स्टील वायदा कारोबार के बैन में है। पर सर, जो डेटा आप बता रहे थे एफआईएस की तरफ से मजबूत खरीदारी है, वहां से क्या क्यूज लेने चाहिए और साथ ही वायदा कारोबार के कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे?
ये इंटरेस्टिंग है, फर्स्ट टाइम मैंने आते हुए देखा लंबे टाइम बाद। इससे समझ में आता है कि टाटा स्टील में किस तरह की पोजीशन बनी है, किस तरह के तगड़े होते हुए दिखे हैं। आइए इस बीच आपको डेटा बता दूं, 4,905 करोड़ की खरीदारी कैश मार्केट में बेहद दमदार है। आ, मतलब इतनी दमदार खरीदारी दीप जो होती दिख रही है, अड़तीस हजार करोड़ के स्टॉक्स वो अभी अब तक ग्यारह सेशन में खरीद चुके हैं एफआई, तो तगड़ी खरीदारी एफआई की तरफ से होती हुई दिख रही है। हजार करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स खरीदे जिसमें उन्होंने इंडेक्स में शॉर्ट कवरिंग भी की है और फ्रेश खरीदारी भी दोनों की है, तो बड़ा एक्शन वहां पर होता हुआ दिख रहा है। फिर उसके अलावा आप देखिए स्टॉक फ्यूचर्स में भी 200 करोड़ की खरीदारी है। तो क्वालिटी के लिहाज से अगर आप देखेंगे तो पिछले कई दिनों के सबसे बेहतरीन आंकड़े हैं, जहां पर कैश में खरीदारी है, इंडेक्स फ्यूचर्स में शॉर्ट कवरिंग भी है, फ्रेश खरीदारी भी है और स्टॉक फ्यूचर्स में भी खरीदारी है। नहीं तो आमतौर पर एक जगह खरीदारी होती है तो कहीं दूसरी जगह थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग बिकवाली होती है। ऑप्शंस जो खरीदे हैं 2000 करोड़ के एफआई ने, उसमें भी दोनों ही है, पुट और कॉल लगभग बराबर है, तो वहां पर कोई खास दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन ओवरऑल इसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर आज के लिए बाजार में तेजी होनी है और निचले स्तरों से बाजार घूमना है और रिकवर होकर वापस से मजबूत होना है, तो उसकी क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ एक ही फैक्टर को जाएगी, वो है दमदार एफआई की खरीदारी के आंकड़े। और जिस तरह की खरीदारी के आंकड़े हैं दीप, वो ये बता रहा है ये ट्रेंड है, ये एक या दो दिनों के आंकड़े नहीं है। और सबसे बड़ी बात मैं फिर कहना चाहता हूँ कि हमें लग रहा था कि एमएससीआई इंडेक्स के बाद शायद बाजार में थोड़े से फ्लोज कम होते हुए दिखेंगे, लेकिन वो फ्लोज अब भी मजबूती के साथ बने हुए हैं, ये एक अच्छी बात है। तो हो सकता है 30 नवंबर तक आपको इसी तरह के मजबूत आंकड़े देखने को मिले और खरीदारी होती दिखे। तो ये बाजार की डाउनसाइड रिस्क को प्रोटेक्ट करते हैं, बहुत ज्यादा बाजार इनके दम पर गिरेगा नहीं, ये कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली चीज है। तो आंकड़े बेहद दमदार है एफआईएस की तरफ से। जी दीप।
बिल्कुल, तो आंकड़े काफी दमदार हैं एफआईएस की तरफ से और खरीदारी का दौर चल रहा है। सर, जो वायदा कारोबार के संकेत हैं उस हिसाब से कौन से लेवल्स अहम रहेंगे?
दीप, वायदा कारोबार के लिहाज से देखिए, सबसे पहले 12,800 आपके लिए इमीडिएट सपोर्ट है, जहां पर वीकली सीरीज में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है 25 लाख शेयरों का, जिसमें से 17 लाख शेयर कल ही जुड़े हैं। तो इसका मतलब क्लियर कट है कि आप, आप 12,800 तोड़ेंगे तो ही आपको ये फील करना है कि मैं थोड़ा कमजोर हो रहा हूं। जब तक 12,800 के ऊपर है तब तक तो आपको सोचने की जरूरत भी नहीं कि कमजोरी, यानी कि आप पच-, कितना 75 पॉइंट नीचे गिर भी जाए ना तो भी आप कमजोर नहीं है। इससे ज्यादा कॉन्फिडेंस क्या चाहिए? तो सबसे बड़ी चीज तो ये है। अब 12,900 के पार निकल कर टिके आप तो 57 लाख शेयर आपके कॉल राइटर्स ऐसे जो शॉर्ट हो जाएंगे और वो आपको थोड़ी और तेजी दिखाएंगे। तो उसके बाद 12,925 से 12,975 की रेंज में निफ्टी पहुंचना चाहिए। वहां पर एक बार आप चाहें तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि अभी डेटा जो दिख रहे हैं उसमें 13,000 पार करना मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? 13,000 के कॉल ऑप्शन पे 38 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट से वीकली सीरीज का हाईएस्ट है, मंथली का 19 लाख शेयरों का वो भी हाईएस्ट है। तो वीकली और मंथली दोनों ही 13,000 के लेवल पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, 13,000 का बड़ा मनोवैज्ञानिक स्तर है। तो उस लिहाज से 13,000 जल्दबाजी में हम पार नहीं करेंगे, या तो डाउ 200-300 पॉइंट ऊपर हो जाए, करेक्ट, तब तो एक अलग बात है, या मॉरेटोरियम वाले मामले में फैसला आ जाए, वो ऐसा फैसला है जो बैंकों को पसंद आए। और तीसरा ये कि लक्ष्मी विलास बैंक के डूबने की सारे बड़े बैंक खुशी मनाए, शेयर चल पड़े, तब तो ये तीन चीजें हो तब तो आप 13,000 को आसानी से पार कर सकते हैं। अदरवाइज मुझे लगता है जो रेंज आपकी बन जाएगी वो 12,800 से 13,000 की बन जाएगी और उस रेंज में आपको देखना है। और तेजी और फ्रेश तेजी करने के लिए 12,900 के ऊपर से तो 12,800 12,900 तुरंत आपकी रेंज हो गई जिसमें आपको वक्त बिताना है। 12,900 पार होने के बाद और शॉर्ट कवरिंग और तेजी होगी और 13,000 आपके लिए ऊपर रुकावट का लेवल है। बैंक निफ्टी उनतीस हजार अब आपके लिए सपोर्ट है। अगर आप यहाँ से लगभग 175-80 पॉइंट गिर जाएं तब तक डरिए मत बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में आपको कमजोरी गिननी है उनतीस हजार के नीचे से, क्योंकि उनतीस हजार के कॉल पर और पुट पर बराबर ओपन इंटरेस्ट है आठ आठ लाख शेयरों का। तो ये निर्णायक लेवल है रस्साकशी वाला कि उनतीस हजार के नीचे है तो आप हल्के से कमजोर है, उनतीस हजार के ऊपर बने हुए तो कहीं कोई चिंता की बात नहीं, आप कंसोलिडेट कर रहे हैं। नीचे अट्ठाईस पाँच सौ अगला मजबूत सपोर्ट है, ऊपर में उनतीस पाँच सौ अगला रुकावट का लेवल है। तो डेटा वो क्लियर कट है। तो सिंपल है, निफ्टी में बारह हजार आठ सौ, बारह हजार नौ सौ, बैंक निफ्टी में उनतीस हजार, ये लेवल है जिस पर आपको ध्यान रखना है। जी दीप।
बिल्कुल, तो अहम दिन होगा ट्रेड के लिए। देखते हैं किन लेवल्स पर बाजार आज ट्रेड करते हुए देखते हैं। पर आइए आपको बता दें आज कौन से खबरों वाले स्टॉक्स हैं जहां पर आपको नजर रखनी है। कुशल, वरुण और साथ ही आशीष हमारे साथ तैयार हैं। कुशल, बताएं आज के अहम ट्रिगर्स और साथ ही खबरों वाले स्टॉक्स कौन से हैं?
बिल्कुल दीपांशु, गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर आपको जीएसटी काउंसिल की बैठक पर सबसे पहले नजर रखनी होगी, जिसमें इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए जो नकली इनवॉइस और अन्य जीएसटी फ्रॉड्स किए गए हैं उस पर चर्चा की जाएगी। तो वहां से क्या डिसीजंस निकल कर आते हैं वो देखना जरूरी होगा। साथ ही Mumbai Pune Hyderabad bullet train corridor का जो टेंडर है वो आज से खुलता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर कौन सी कंपनियां बोली लगाती हैं, आपको उन पर फोकस रखना है कि वहां पर किस हिसाब की कंपनियां जो है इसको सब्सक्राइब करती हैं। साथ ही पीएनजी हेल्थ, यहाँ पर इस स्टॉक पर नजर रखिए क्योंकि ये आज एक्स डिविडेंड ट्रेड करेगा, जिसमें स्पेशल डिविडेंड इन्होंने एक सौ अट्ठासी रुपये प्रति शेयर अनाउंस किया था और साथ ही फाइनल डिविडेंड भी इन्होंने बयालीस रुपये प्रति शेयर का दिया था। तो यहाँ पर नजर रखिए कि आज एक्स डिविडेंड ट्रेड करता हुआ दिखेगा। साथ ही डीएलएफ यहाँ पर आपको नजर रखनी होगी क्योंकि कंपनी जो है पहली बार जो डाउ जोन्स सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स है उसका जो इमर्जिंग मार्केट इंडेक्स है वहां पर ये शामिल किया जाएगा ये स्टॉक, और ये काफी बेहतरीन खबर है डीएलएफ के लिए। और 23 नवंबर से जो है ये इस इंडेक्स में शामिल होते हुए दिखेगा। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो देश की केवल 11 कंपनियों में से ये एक कंपनी है जो अब लिस्ट होती हुई वहां उस इंडेक्स पर नजर आएगी। आईएफएल सिक्योरिटीज इनके लिए भी पॉजिटिव खबर का ट्रिगर है क्योंकि 20 नवंबर को कंपनी बायबैक पर बोर्ड बैठक करने वाली है। आईआरसीटीसी कोरोना के कारण से जो लो ऑक्यूपेंसी तेजस ट्रेन्स में होती हुई दिखी है, उस वजह से अनिश्चित काल के लिए इन्होंने जो है ट्रेन के स्केड्यूल्स को कैंसिल कर दिया है। तो ये एक बड़ी नेगेटिव खबर जो है आईआरसीटीसी के लिए बनती हुई नजर आ रही है। और अंत में एविएशन स्टॉक्स, इस पर फोकस रखिए क्योंकि एयर एशिया जो ज्वाइंट वेंचर है टाटा ग्रुप और साथ ही एयर एशिया के बीच में, वहां पर एयरलाइन भारत में अपने घाटे को चलते हुए एयरलाइंस ने ये बयान जारी किया है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर जो वित्तीय स्थिति है हो सकता है कि वो इस ज्वाइंट वेंचर से एग्जिट करते हुए नजर आए।
ओके, तो कई सारे अहम स्टॉक्स हैं और एविएशन स्टॉक्स और साथ ही रेल काउंटर्स, ये भी आपको आज फोकस में आते हुए दिखेंगे। आइए देखते हैं कुछ और स्टॉक्स जो खबरों के दम पर एक्शन में है। वरुण के साथ बताएं वरुण।
देखिए दीप, मेरे पास काफ़ी सारे फंड एक्शंस है और सबसे पहले तो कल का स्टार परफॉर्मर टाटा स्टील, यहाँ पे H D F C A M C ने पिछले कुछ समय में अपना हिस्सा घटाया है, 5.02% से घटा के 2.96% हो गया है। पीटीसी इंडिया, यहाँ Aditya Birla Sun Life mutual fund ने अपनी हिस्सेदारी जो है उसको घटाई है, 5.46% से घटा के अब 3.42% हो गया है। एवरेडी इंडस्ट्रीज या इंडसइंड बैंक ने साढ़े आठ लाख शेयर्स बेचे हैं 156 के भाव पे, यानी कि इंडसइंड बैंक या लगातार बिकवाली कर रहा है इस काउंटर में। तानला प्लेटफॉर्म्स, आपको याद होगा कल स्टॉक में अच्छी खासी तेजी देखने मिली थी। बैनियन इन्वेस्टमेंट ने करीब डेढ़ करोड़ शेयर्स बेचे थे। काफ़ी सारे प्राइवेट इक्विटी कंपनी है जिन्होंने यहाँ पे खरीदारी की है। एक तो कैपिटल ग्रुप ने 86 लाख शेयर्स खरीदे हैं, सिंगापुर के अमनसा कैपिटल ने करीब चालीस लाख अस्सी हज़ार शेयर्स खरीदे हैं और प्रमोटर मोबाइल टेक्सोल ने भी करीब 70 लाख शेयर्स खरीदे हैं। 391 के भाव पे ये सारे सौदे हुए हैं। और सबसे आखिरी में ग्रीव्स कॉटन, यहाँ पे प्रमोटर्स के तरफ से खरीदारी हुई है। 13 से 14 नवंबर यानी कि ये दो दिनों के बीच में 97,000 शेयर जो है प्रमोटर्स ने इस स्टॉक में खरीदे हैं।
ओके, तो कुछ फंड एक्शन भी हुआ है जिसके दम पर आज स्टॉक्स एक्शन में रहेंगे। आइए देखते हैं आज ब्रोकरेजेस का क्या कहना है एफआईआर में। गुड मॉर्निंग आशीष, बताइए आज कौन कौन सी रिपोर्ट्स हैं?
गुड मॉर्निंग दीपांशु, आजकल बहुत कम रिपोर्ट्स आ रही हैं, सिर्फ दो रिपोर्ट्स हैं मेरे पास। सबसे पहले आप देखिए एमजीएल, यहाँ पर ब्रोकरेज हाउस की पॉजिटिव रिपोर्ट्स आती है। देखिए सीएलएसए खरीदारी के राय को बरकरार रखे हुए हैं।
ओके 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 आशीष से हमारा संपर्क थोड़ा सा चुस्त दुरुस्त नहीं है, थोड़ी सी देर में फिर से एक बार आपको ब्रोकरेज रिपोर्ट फिर से दिखाएंगे। तब तक एक काम करते हैं, जल्दी से पिक ऑफ द डे का बिगुल और चलते हैं हमारे तमाम experts के साथ। आशीष, अब आप मुझे अच्छे से सुन पा रहे हैं? मतलब आप तो सुन ही पा रहे हो, मैं अच्छे से सुन पा रहा हूँ नहीं, ये वो मैं टेस्ट करना चाहता हूँ, जरा कुछ बोलिए।
बिल्कुल अनिल जी, मुझे तो आपकी आवाज एकदम क्लियर आ रही है।
Good morning, good afternoon, good evening. Okay चलिए ठीक है।
Good morning Anil ji, आपको आवाज आ रही है?
तो आशीष बताइए ब्रोकरेज रिपोर्ट्स।
अनिल जी, सिर्फ दो रिपोर्ट्स आज।
परफेक्ट, बोलिए जी।
एमजीएल पर रिपोर्ट्स आई है सीएलएसए की, जहां पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा गया है और लक्ष्य जो है 1299 से बढ़ाकर 1350 कर दिया है। कह रहे कि आईजीएल के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो वैल्यूएशंस अभी भी 50% डिस्काउंट पर है और आगे जाकर वॉल्यूम्स और मार्जिन्स में अगर सुधार होता है तो ये वैल्यूएशन गैप है वो श्रिंक होते हुए नजर आएगा। ये माने कि F Y twenty two E P S के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो वैल्यूएशन केवल 11 के मल्टीपल पर है। ऐसे में जो रिस्क एंड रिवॉर्ड है वो बेहद आकर्षक है क्योंकि डिविडेंड यील्ड भी बढ़िया मिल रही है स्टॉक को। वहीं क्रेडिट सुइस की भी रिपोर्ट आई है जहां पर आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है ग्यारह सौ पिचहत्तर रुपए के लक्ष्य के लिए और ये कह रहे हैं कि वैल्यूएशंस काफी ज्यादा रीजनेबल है और महाराष्ट्र में अगर आप देखें तो ग्रोथ के भी ढेर सारे अवसर नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए आखिरी रिपोर्ट है स्पाइस जेट पर, काफी सरप्राइजिंग रिपोर्ट होगी क्योंकि एचएसबीसी ने अचानक एक रिपोर्ट निकाली है स्पाइस जेट पर, जहां पर रेटिंग को अपग्रेड कर दिया गया है। अब रिड्यूस की रेटिंग को बदलकर ये खरीदारी के राय दे रहे हैं और लक्ष्य में देखिए कितनी भारी बढ़ोतरी की है, साढ़े छब्बीस रुपए से बढ़ाकर अस्सी रुपए कर दिया। हालांकि इसके पीछे का रैशनल नहीं है, लेकिन जो रिपोर्ट है वो दमदार नजर आ रही है।
ओके, तो ये है आपके लिए तमाम रिपोर्ट्स जिन पर नजर रखनी है। साढ़े छब्बीस से सीधा अस्सी टेक ऑफ की तैयारी है स्पाइस जेट की एचएसबीसी के मुताबिक।